हेलो एवरीवन, ये वीडियो बनाने का मकसद ऐसा है कि 2019 के बाद जो 20 में सिलेबस चेंज हुआ है, तो 2019 के बाद 2020 में जो सिलेबस चेंज हुआ है इसमें बहुत सारे चेंजेस आ गए हैं आंसर राइटिंग को लिखने के। तो अभी जो 2020 का रिजल्ट आया है उसमें वेरियस टॉपर्स की कॉपी एनालिसिस करने के बाद कुछ बातें सामने आई हैं। तो अभी ये रैंक 2 है <clears throat> निधि भारद्वाज मैम, उनकी कॉपी को हम देखने वाले हैं। तो ये पेपर है अपना, क्या कहते हैं, जी एस वन की यूनिट आखिरी की 3 यूनिट्स का है हिस्ट्री का। तो मैम ने किस तरीके से चीज़ों को लेके गई है पता चलेगा। जैसे सॉरी ये जी एस टू का है, यहाँ लिखा जी एस वन है, लेकिन ये पॉलिटी का पेपर है। तो देखिए यहाँ पे मैम ने कैसे चीज़ों को लेके गई। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है ग्राम सभा, मतलब स्पेसिफिक डेफिनेशन लिखी हुई है। तो इसमें 3 पॉइंट देखा जाए तो एनालिसिस कर गया तो तीन तीन पॉइंट्स इस चीज़ में आना चाहिए। सबसे पहले बात, पहला पॉइंट ये क्या होता है, दूसरा कहाँ पे काम करती है, और तीसरा कौन से आर्टिकल में मेंशन है। 3 पॉइंट सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड इन्होंने लिखे। इसी तरीके से बाकी के 3 मार्कर्स लिखे मैम ने, तीन तीन पॉइंट्स उस पर दिए गए हैं। फिर उसके बाद जब 5 मार्कर आता है यहाँ पे, तो 3 मार्क्स की सारी स्टोरी सिंपल है, तीन, तीन पॉइंट्स लिखना है, उसके बाद कुछ नहीं है। फिर उसके बाद और टॉपर्स की कॉपी एनालाइज करने के बाद मैं कंक्लूड करूँगा कि कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी है जो कि 2019 से डिफरेंट हो चुकी है 2020 में। दो ये 5 मार्कर जो क्वेश्चन ने पूछा है सीधे स्पेसिफिक पॉइंट्स लिख दो 5 पॉइंट्स में। अगर डिफरेंस पूछा है तो सीधे लाइन खींच के डिफरेंस में बता दो। ये इस तरीके से 5 मार्कर है। जैसे एमपी फाइनेंस तो कहाँ पे मेंशन है, उसका फंक्शन क्या है, फंक्शन पूछा था तो पहले इंट्रोडक्शन में मेंशन कर दो किस आर्टिकल में, पॉलिटी केस पे। उसके बाद ये क्वेश्चन बना नहीं होगा। फिर उसके बाद ये गांधी जी के प्योरिटी मीन्स एंड एंड्स के बारे में उन्होंने लिखा है। मतलब आप देख रहे होंगे कोई डायग्राम नहीं है, कोई फ्लावरी ऐसा सिस्टम नहीं कि 3 पॉइंट ऐसी आधा चंद्रमा बना के पॉइंट्स लिख रहे हैं वाला सिस्टम नहीं है। सिंपल स्पेसिफिक जो चीज़ लिखी है टू द पॉइंट लिखना है, आगे बढ़ना है। उसके बाद यहाँ पे अब 11 मार्कर को सम, समझते हैं। तो 11 मार्क का सीधा फंडा है, इंट्रो दो, थोड़ा सा अगर डायग्राम की ज़रूरत है तो दो, अगर नहीं है तो आगे बढ़ो। अगर जैसे ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी में डायग्राम बना और सिंपल ये लिखो, इस तरीके से इन्होंने लिखा है। अब देखते हैं अपन रैंक 4 जो कि टॉपर है मेंस के, इनके 808 है, तो उनके बाद उन्होंने किस तरीके से लिखा है वो देखते हैं। तो सीधे पूछे पंचकर्म कॉइन्स क्या होते हैं, तो तीन पंचमार्क कॉइन्स क्या होते हैं, सॉरी, तो 2 पॉइंट्स जो लिखना था और प्रकार बता दिए, तो मतलब 3 पॉइंट, ये 3 पॉइंट, ये 3 पॉइंट, कोई फ्लावरी डायग्राम्स नहीं, कोई किसी की ज़रूरत नहीं है, सिंपल जो पूछा है टू द पॉइंट उन्होंने लिखा है, ये 5 पॉइंट लिख दिए। उसके बाद ये सब चीज़ें चलिए, जब डिफरेंस पूछा है तो डिफरेंस की बात चली है, डिफरेंस बीच में स्वराजिस्ट और कंजर्वेटिव, तो स्वराजिस्ट कंजर्वेटिव लाइन खींची, पाँच पाँच पॉइंट बढ़ा, आगे बढ़े, इन्होंने ऐसा किया। फिर उसके बाद पूर्वा मंडलोई मैम है, ये <clears throat> इनकी रैंक शायद 22 है। उसके बाद इन्होंने भी वही जो पूछा है। अब जैसे ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी में डायग्राम की जरूरत होती है, मैप जहाँ बनाना है वहाँ पर बनाना है, जैसे वॉल्केनो का लैंडफॉर्म, तो इन्होंने इस तरीके से बता दिए, नहीं पता होगा इसलिए डायग्राम से उन्होंने यहाँ पे दिया। फिर उसके बाद प्रॉब्लम्स इकोनॉमिक्स, तो आर्थिक प्रॉब्लम्स क्या है, प्रॉब्लम पूछा, समाधान कोई ऐसा लिख सकता है क्योंकि अब 5 मार्क में पूछा, समाधान में पूछा, आर्थिक पूछा, तो लाइन खींच के जगह ज़्यादा मिल गई, ऐसे आगे बढ़ गए। तो इस तरीके से इन्होंने आंसर लिखे। अब ये इलेवन मार्कर है तो ये डायग्राम बना दिए, डायग्राम से मेंशन करते हुए चीज़ों को समझा दिए। तो अब आखिरी में मैं जनरलाइज कंक्लूड कर देता हूँ चीज़ों को कि किस तरीके से इन्होंने चीज़ों को लेके गए हैं। तो ब्लैंक इस तरीके से अब बताता हूँ मैं आपको कि किस तरीके से इन्होंने चीज़ों को लेके गए हैं। हाँ, ये जगह खाली है। तो सिंपल है कि जब थ्री मार्कर पूछा है तो थ्री मार्कर में सीधे जैसे मान के चलो ये क्वेश्चन लिखा है, उसके बाद एक दो तीन लाइन है, तो तीन लाइन है तो यहाँ पे अपना पॉइंट लिखो, ये एक पॉइंट लिखो, ये एक पॉइंट लिखो, खत्म। उसके बाद फाइव मार्कर है तो फाइव मार्कर में सीधे अगर एक लाइन में इंट्रो आ रहा है, जैसे मान के लो पॉलिटी है तो आर्टिकल मेंशन कर दो, है ना। उसके बाद जो पॉइंट है पाँच पॉइंट वो मेंशन कर दो। इलेवन मार्कर में सीधे दो लाइन का इंट्रो, डायग्राम की जरूरत है डायग्राम बताओ, फिर जो क्वेश्चन ने पूछा है उसकी सब हेडिंग, जैसे मान के लो चैलेंजेस पूछा है तो चैलेंज लिखो डब्बे पे, फिर उसके चार पाँच पॉइंट, फिर उसके बाद सोल्यूशन, तो सोल्यूशन एक लाइन खींचे उसके पाँच पॉइंट, तो पाँच और पाँच पॉइंट दस पॉइंट, और ये उसके बाद कंक्लूजन एक लाइन या दो लाइन का, इस तरीके से। तो क्या मेजर चेंजेस हुए हैं 2020 के कंपैरिजन में, वो अब देख लेते हैं। तो 2020 में क्या होता था, सबसे बड़ा चैलेंज था पेपर कंप्लीट करने का, पेपर कंप्लीट करने का सबसे बड़ा चैलेंज था, जो कि वो 2000, ये बहुत बड़ा चैलेंज था जो कि 2020 पे अब पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। अब सबका पेपर कंप्लीट हो रहा है, अब सारा खेल हो चुका है कंटेंट का, मतलब सुप्रीम चैंपियन है कंटेंट, कंटेंट is king. मैंने बहुत सारी कॉपी एनालिसिस करा, जो जनरल पॉइंट है वही ये समझ में आए हैं, सारे चीज़ों से लेके समझ में आया है कि आपको कोई नेता नगरी नहीं बताना है कि आप भैया आधा चंद्रमा बना रहे हैं, हम, हम तो गोला बना के सर्कल बना रहे हैं, ट्राइंगल में बात कर रहे हैं। अब वो चीज़ पूरी जा चुकी है, सिंपल सोबर चीज़ बन चुकी है, जिसको जितना फैक्ट्स पता है, जित जो चीज़ें पूछा है, जो स्पेसिफिकली लिखा है वो लिख के आ रहा है, वो चैंपियन बन रहा है। तो सीधी बात है, जो चीज़ पूछा है, अगर फाइव मार्क है तो फाइव पॉइंट्स लिख के आइए आप ऐसे सिंपल तरीके से, जो पूछा है एक लाइन पे इंट्रो दे दी, कंक्लूजन की जरूरत नहीं होती। फिर इलेवन मार्कर में अगर कोई भी क्वेश्चन के दो पार्ट होते हैं कि जैसे डिफाइन दिस दिस दिस, इसके चैलेंज क्या है, इसके सोल्यूशन क्या है, तो सीधी बात डिफाइन कर दो। डायग्राम में अगर समझाने की कोई जरूरत है डायग्राम में समझा दो। ऐसा नहीं कि सिर्फ डायग्राम इसलिए बना रहे हैं वही चीज़ आगे रिपीट कर रहे हैं, ये मत करो। डायग्राम कोई ना कोई वैल्यू एडिशन कर रहा है आंसर पर तो करो। तो सिंपल है, 19 और 20 में अंतर यह है कि 19 में पेपर कंप्लीट नहीं होता था, इसलिए चंद्रमा जैसी चीज़ें बनाते थे, डायग्राम जैसी चीज़ें बनाते ताकि जगह बहुत घिरे और उस हिसाब से आगे बढ़े। तो अब सीधे सिंपल हो गया कि आपकी लाइन बाय लाइन मार्किंग हो रही है, इसलिए कट ऑफ भी मेंस का बहुत कम गया है कंपेरेटिवली, इतने सालों से मेंस हो रहा है उसका चीज़ें पूरी बदल गई है। जो सिंपल जो पूछा है वो लिख के आएगा, वो लीड लेगा। बहुत सिंपल हो चुका है मेंस का फंडा कि बिल्कुल टू द पॉइंट चीज़ें लिख के आओ, लफासी देने की जरूरत नहीं है। एथिक्स में अगर जैसे मान के चलो डेफिनेशन पूछा है तो डेफिनेशन लिखने के बाद एक एग्जांपल दो, एग्जांपल की बहुत ज़रूरत है। थ्री मार्कर में अगर कोई डेफिनेशन पूछ रहा है तो डिफाइन करने के बाद उसके ऊपर एग्जाम्पल देना मैंडेटरी है, वो नहीं तो आपका आधा नंबर या एक नंबर काट दिया जाएगा। आ, आ, <clears throat> क्या कहते हैं, फाइव मार्कर में डिपेंड करता है क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से इंट्रो की जरूरत होगी या नहीं होगी। अगर सीधे सीधे एनर्जी और पावर में डिफरेंस पूछा है तो आप सीधे डिफरेंस के साथ डिफरेंस के साथ दो एक लाइन खींचिए और आगे बढ़ते जाइए। इस तरीके से चीज़ों को लेके जाना है। आ, बहुत COPIES ANALYSIS करने के बाद ये चीज़ें समझ में आई है कि आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनने के चक्कर में फंडामेंटल के साथ गड़बड़ नहीं करना है। जो पूछा है टू द पॉइंट्स लिखिए, पेपर कंप्लीट करिए और ज़्यादा गैस और क्या कहते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वाली चीज़ें मत करिए, स्टिक टू द बेसिक्स. और यही इस पूरी कॉपीज़ के एनालिसिस से मेरे को पता चला है टॉपर्स की कि इस तरीके से हुआ है। Thank you so much.